मुझे आशिरवाद देजिए माता कि मैं पित्वी पर विजय प्राप्ट करके आपकी आत्मा कर सुखी कर सकता तुमारी माता का आशिरवाद सदा तुम्हें शक्ति देगा पित्वी विजय कर शिक्र ही लोटना और अपनी माता की आत्मा को शान्द करना पुत्र प्रणाम माता हूँ प्रणाम माता हूँ कर दो हाह! कह रन्यकश्यप्द अपने भाई हिरन्याक्ष के वद्पर्ट का प्रतिशोद लेने के लिए मुआ हुआ हुआ ज़ी के लिए रहन्यकश्यप्द असुर सेना के साथ निकल पड़ा है। मैं प्रतिक्ष देखकर आ रहा हूं। श्री हरी अब क्या होगा जो विधाता चाहेंगे वही होगा। सिश्टी करता ब्रह्मा जी ने देव और दैतियों का संखर्ष सदा सदा के लिए विधी के विधान में लिखते आ है। इसलिए आपको तो सदा ही दैतियों से संखर्ष के लिए तकपरे न चाहिए। आपकी क्रपा होते हुए भी हमें ये कश्च और पीड़ा भोगती होगी। देव राज रुदी के लेक को मिटाना तो हमारे वश में भी नहीं है पर उत इतना आवश्य कह सकते हैं। दैतिये शक्ति जब चरम सीमा पर आप होचेगी। तो देव रक्षक और धर्म रक्षक होने का आप न करता हुए। हम अवश्य पूर्ण करेंगे। दैतिये शक्ति की चरम सीमा क्याने तक है। हम क्या करें। तो आपका पक्ष दुर्बल हो जाएगा। और आपके पक्ष के दुर्बल होने पर हम आपके अबेक्षित साहता नहीं कर सकेंगे। क्यों ना रख तुम क्या कहते हो।